स्मार्ट चार्ट स्ट्रिप चार्ट. आज हम सीखेंगे स्ट्रिप चार्ट बनाना और स्ट्रिप चार्ट से जानकारी प्राप्त करना।
आओ, अब मैं आप सबके हाथ को इस कागज़ के टेप से नापूँगा। आप सब उस पर अपना नाम लिखकर इस चार्ट पर लगाइए। इस चार्ट में तुम सबके स्ट्रिप को तुम्हारे नाम के साथ लगाया गया है और निचली लाइन पर स्केल बनाया हुआ है। यह देखकर कोई बता सकता है कि किसका हाथ सबसे लंबा है?
राहुल और विपन।
सही। कितना लंबा है?
चौदह सेंटीमीटर।
एकदम सही। और क्या किसी का हाथ 11 सेंटीमीटर से कम लंबाई का है?
सतीश और हरि का।
हाँ, एकदम सही।
मेरा हाथ सबसे छोटा है।
भैया कुछ और स्ट्रिप चार्ट बनाएँ।
ज़रूर। इन स्ट्रिप्स को देखो और अनुमान करके मुझे बताओ कि यह किस जंतु के पैरों की लंबाई है। तुम सब जंतु के स्टिकर को सही स्ट्रिप पर लगा सकते हो।
भैया मैं पहले करूँ?
हाँ हाँ। अरे बहुत अच्छे।
यह है हाथी का।
बहुत अच्छे।
और ये है बतख का।
वाह!
यह तो गर्रर्र शेर का ही है।
आप सबको स्ट्रिप चार्ट अच्छे से समझ आ गया?
हाँ भैया।
भैया इतना लंबा क्या बना रहे हो?
मैंने एक बड़ा चार्ट तुम्हारे लिए बनाया है।
हम इसमें क्या करेंगे?
अब आप सब अपने सर के एक बाल की लंबाई नाप कर मुझे बताओ। विपिन, मुझे बताओ तुम्हारे बाल की लंबाई कितनी है?
चार सेंटीमीटर।
और हरी का?
हम्म तीन सेंटीमीटर।
तो तुम दोनों में से किसके बालों की लंबाई ज़्यादा है?
मेरे।
आपके बाल हरी से कितने लंबे हैं?
एक सेंटीमीटर।
विपन जाओ अपने बाल कटवाओ।
आज आप सबने स्ट्रिप चार्ट बनाना सीखा और चार्ट से जानकारी निकालना भी सीखा।